हेलो स्टूडेंट, सैंतीस नंबर सवाल को देखिए। एक मिश्रण में दूध और जल का अनुपात बारह अनुपात पाँच है। इस मिश्रण में आठ लीटर जल मिलाने पर दूध और जल का अनुपात चार अनुपात तीन हो गया। मिश्रण में दूध का परिमाण बताएँ। यहाँ आपको प्रथम विधि द्वारा बता रहे हैं, जो मान लेते हैं जो दूध जो है उसका परिमाण जो है ट्वेल्व एक्स लीटर है और वाटर जो है, पानी जो है वो फाइव एक्स लीटर है। तो देखिए प्रश्नानुसार यहाँ पे पानी मिलाया जा रहा है, कितना मिलाया जा रहा है? आठ लीटर मिलाया जा रहा है पानी। लेकिन यहाँ पे देखिए मिल्क को तो मिलाया नहीं जा रहा है, तो उसको जो का तो लिख देंगे और पानी जो मिलाया जा रहा है फाइव एक्स में कितना, आठ लीटर, इसका यहाँ जोड़ आठ लिखेंगे बराबर ये जो चार अनुपात तीन है इसको बटा में लिख देंगे चार बटा तीन। अब देखिए इसको गुना करते हैं, ये थर्टी सिक्स एक्स, इसको इससे गुना करेंगे twenty x plus thirty two, ये thirty x minus twenty x equal thirty two, तो ये हो जाएगा sixteen x equal thirty two, इसलिए x equal thirty two by sixteen, तो एक्स का मान हमारा दो निकल गया। तो यहाँ क्या मांगा है, मिश्रण में दूध का परिमाण बताया। तो मिश्रण में दूध का परिमाण ये ट्वेल्व एक्स है, तो twelve into two twenty four litre, तो ऑप्शन ए सही हुआ। आप दूसरा विधि द्वारा आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए दूध और जल का अनुपात बारह अनुपात पाँच है। इस मिश्रण में दूध का परिमाण बताया है, मतलब ये जो ऑप्शन जो है इस ऑप्शन में देखिएगा कौन सा संख्या है जो बारह द्वारा पूर्णतः विभाजित हो जा रहा है, तो एकमात्र देखिए चौबीस ही है, तो ऑप्शन ए हो गया। तो यहाँ तो संजोग बस ये ऑप्शन इस तरह से दिया हुआ था, अगर मान लीजिए ऐसा भी तो ऑप्शन दे सकता था, ये चौबीस है, ये छत्तीस है, ये साठ है, ये बहत्तर है, सब बारह से डिवाइड हो जा रहा है, तो वहाँ पे ये काम नहीं करेगा। लेकिन अभी जो मैं बताने जा रहा हूँ वो जो है किसी भी क्षेत्र में आप इस सवाल का हल स्थितीय विधि द्वारा आप कर सकते हैं। तो क्या करना है, सबसे पहले दूध और जल का अनुपात जो है, ये मिल्क और ये वाटर का जो अनुपात है ये बारह अनुपात जो पाँच है, इसको आप घेर दीजिए। उसके बाद जो दूध और जल का अनुपात है वो चार अनुपात तीन यहाँ लिख दीजिए।
सबसे पहले एक काम कीजिए, ये जो अनुपात है इसको हमेशा दो से गुना कीजिएगा सबसे पहले। अब देखिए इसको दो से गुना करने से ये चौबीस हो गया और इसको दो से गुना करने से ये दस हो गया। अब आप एक काम कीजिए, यहाँ पे तो दूध को मिलाया नहीं जा रहा, जिसको नहीं मिलाया जा रहा तो देखेंगे इस अनुपात के साथ ये कितना गुना है। तो ये देखिए चार का छः गुना चौबीस होता है, ये छः गुना है, है ना। तो इसको भी आप एक काम कीजिए छः गुना कीजिए तो कितना होगा, अट्ठारह होगा। अब एक काम कीजिए, अब देखिए ये जो अट्ठारह हुआ और इस दस को घटाइए, जब हम घटा रहे हैं तो वो जो संख्या निकलेगा वो देखेंगे इससे मैच कर रहा है कि नहीं। हाँ, अठारह माइनस दस, ये आठ जो है ये इसके साथ हमारा मैच कर गया। तो इसका मतलब ये दूध का परिमाण जो होगा आंसर ये होगा चौबीस लीटर, तो ऑप्शन ए होगा।